आखिरकार बातचीत के ज़रिए विवाद सुलझाने की भारत की कोशिश कामयाब हुई। भारत और चीन दो महीने से जारी Doklam विवाद सुलझाने को तैयार हो गए। चीन ने दावा किया है कि भारत ने Doklam से अपनी सेना हटा ली है। भारत लगातार इस मुद्दे को बातचीत के ज़रिए सुलझाने की पहल कर रहा था, जबकि चीन की ओर से बार बार युद्ध की धमकियाँ दी जा रही थी। अगले हफ़्ते चीन में होने वाली ब्रिक्स की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हिस्सा ले सकते हैं। इस लिहाज से Doklam विवाद पर भारत की जीत बेहद अहम मानी जा रही है। Doklam पर विदेश मंत्रालय ने बयान जारी किया है। हाल के हफ्तों में भारत और चीन Doklam मुद्दे पर लगातार बातचीत कर रहे थे। बातचीत के दौरान हम अपना दृष्टिकोण स्पष्ट करने और अपनी चिंताओं और हितों को समझाने में कामयाब हुए। इस बातचीत के आधार पर Doklam में विवादित जगह से सैनिकों को जल्द हटाने पर सहमति बनी और ये शुरू हो गया है। रक्षा विशेषज्ञों ने भी Doklam विवाद को लेकर भारत की कूटनीति कामयाब होने की बात मानी है और विवाद सुलझाने की पहल का स्वागत किया है।
हमारे लिए बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक जीत है। दूसरा, दोनों देशों ने मेच्योरिटी दर्शाई है। वही इवेंचुअली सुझाव है जो हिंदुस्तान ने सजेस्ट किया था कि दोनों देश जो है 16 जून की पोजीशन पर विड्रॉ कर लें कंकरेंटली और उसके बाद बातचीत हो। लेकिन चाइना का जो रवैया था वो थ्रेटनिंग था, वो 62 के युद्ध की बात करते थे।
दोनों सेनाएँ भारत की और चीन की अभी पीछे हटने के लिए तैयार हो गई है और ये निर्णय जो हुआ है ये मेरे ख्याल है एक अच्छी पहल है। दोनों देशों ने पॉलिटिकल मैच्योरिटी दिखाई हुई है और मोदी सरकार का एक बड़ा शानदार निर्णय था कि वहाँ पर डटे रहो किसी भारत में, और हमने दिखा दिया था, बता दिया था कि हमारी जो आज की सेना है वो उन्नीस सौ बासठ की सेना नहीं है, लेकिन 2017 की सेना है।
दोनों देशों ने ये मामला सुलझा लिया है तो बहुत खुशी की बात है और दोनों देशों के लिए आगे बढ़ने के लिए इकोनॉमिक डेवलपमेंट और हर किस्म से आगे तरक्की करना, इसके लिए ये बहुत बड़ी भारी बात है और दोनों देश जो हैं ये बड़ी सूझबूझ से काम लिया है।
राजनीतिक दलों ने भी Doklam विवाद सुलझने का स्वागत किया है।
दोनों देशों के बीच में जो बातचीत हुई है उससे एक टकराव की स्थिति टली है। दोनों देशों को प्रयासरत रहना चाहिए कि इस स्थिति का लाभ उठाने के लिए एक इसका ऐसा हल निकले जिससे दोबारा ये परिस्थिति दोनों पड़ोसियों के बीच में पैदा ना हो।
16 जून को सिक्किम सेक्टर के Doklam में सड़क बनाने को लेकर भारत और चीन के सेनाओं के बीच तनातनी शुरू हुई थी। 3000 वर्ग किलोमीटर का इलाका चीन की चुंबी वैली से सटा हुआ है। Doklam भारत में सिक्किम के नाथुला दर्रे के पास है। Doklam को ट्राई जंक्शन के नाम से भी जाना जाता है। चीन की चुंबी वैली का आखिरी शहर याटूंग है। चीन याटूंग से Doklam तक सड़क बनाना चाहता है।